दोस्तो बारती एविटेशन सर्वस की तरफ से एक नोटिफिकेशन निकर क्या आई है एरबोर्ट जाब से है दोस्तो आगे वीडियो में पूरा आप लोगों के साथ पूरी नोटिफिकेशन शियर करूंगा पूरा दिखाऊंगा आपको क्या इनका प्रासेस है अगर आपको ये नोटिफिकेशन पढ़ने के बार लगे कि हमें इस जाब की दरूरत है आप एप्लाइ कर सकते हैं वीडियो के साथ आपको एक लिंक मिलेगा कोई भी वीडियो में अप्लोड करता हूँ जाब से रिलेटड साथ में मैं लिंक देता हूँ आपको आसानी हो जाए अप्ला इस तरह से एरबोर्ड जाब's Application forum apply for airport jobs इस तरह से आपके समने इनका page आ जाएगा यहाँ पे आपको apply now पे click कर देना है इसके बाद आपके समने इस तरह से बारतिया अविटेशन सर्वर्स का पुरा official page open हो जाएगा यहाँ पे आप तेख सकते हैं Notice, Apply Now, How to Apply Video, Download Notification Hindi, Download Notification English अगर आप Notification को देखना चाहते हैं, पूरा पढ़ना चाहते हैं तो आप Download Notification English पे क्लिक करेंगे आपके समने पूरी Notification ओपन हो जाएगी, यहां पे आप देख सकते हैं, पूरा इसको पढ़ सकते हैं Starting Date आप देख सकते हैं 15 November 2022, Last Date आप देख सकते हैं 18 February 2023 तक इसकी Last Date है इसके बाद पूरी Notification आप नीचे आके पर सकते हैं, यह पूरी Real Notification है Qualification आप देख सकते हैं क्या रहने वाली है और Salary आप देख सकते हैं क्या रहने वाली है इसी तरह थोड़ा नीचे आजाएंगे कुछ application process यहां पर दिखाया जाएगा किस तरह से आप apply कर सकते हैं जो इनकी exam फी रहने वाली है वो आप देख सकते हैं कितनी है इसके बाद Salve सा आप देख सकते हैं क्या क्या रहने वाला है, किस बेस पे आपका written exam होगा age limit की अगर हम बात करें तो 30 साल तक है, आप देख सकते हैं SC, ST, OBC वालों को 35 येर तक है, exam center किस किस जगा पे होने वाले हैं अगर यह notification पढ़ने के बाद आपको लगता है कि हमें यह फारम apply करना चाहिए तो apply कर दें, आज कल सभी को जाब की जरूरत है apply करने के लिए बास आपको अपनी basic details जो होती है, आप अपने mobile phone से apply कर सकते हैं link में इसलिए हर वीडियो के साथ देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत न हो दोस्तो registration करने के बाद जो भी document का size बनाना पड़ता है उसके लिए भी एक मेंने application का link दिया है, अगर आपको document का size बनाने में कोई भी दिक्कत आ रही है आप वीडियो का description box चेक करें, वहाँ पे आपको एक application का link मिलेगा जिस पे आप click करके, download करके अपने photo का size चेंज कर सकते हैं और अगर आप चैनल में ने हैं तो चैनल को subscribe कर लें क्यूंकि आपके लिए में हर notification डूंड के अपने चैनल पर लाता हूँ